हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? आज इस पूरे लेक्चर में आपको मिलेगा फौजी बैच का aissee class 6 का मैथमेटिक्स का chapter number 10, that is percentage. Percentage होता क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट है, कैसे निकालते हैं, एवरेज और percentage के बीच में अंतर क्या है, ये सारी चीजें आपको इस पूरे के पूरे लेक्चर में मिलेगी। तो आप इस पूरे लेक्चर को एंड तक जरूर देखिएगा। Sainik School के लिए मैंने और shresth sir ने मिलकर पूरे इंडिया का द बेस्ट कोर्स बनाया। द बेस्ट कोर्स क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहां पर आपको पूरे इन डेप्थ डिटेल में Video Lectures मिलेंगे, जीके, आईक्यू, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, सारे सब्जेक्ट के। प्लस आपको यहां पर टेस्ट सीरीज मिलेगी चैप्टर वाइज भी और पूरा एक साथ वाले भी, पूरे के पूरे चैप्टर वाले भी। सैंपल पेपर आपको यहाँ मॉड्यूल मिलेगी, मॉड्यूल में तीन तीन एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज 1 आपका सेक्शन ए बी सी डी जो बहुत इजी क्वेश्चन है, एक्सरसाइज 2 जो बहुत इंपॉर्टेंट और थोड़े टफ क्वेश्चन है, एक्सरसाइज 3 जिसमें Previous Year क्वेश्चंस भी है, तो सब कुछ। ओके चलो, <clears throat> तो अभी आप पूरा का पूरा percentage देखो होता क्या है, क्या होता है, सारी चीजें। और अगर एट द एंड अगर आपको लगता है कि यार मुझे भी फौजी बैच में ज्वाइन होना है, मुझे भी Sainik School के लिए तैयारी करनी है, तो एट द एंड मैंने आपको पूरा डिस्क्रिप्शन दिया कि किस तरीके से आप फौजी बैच में एनरोल कर सकते हैं। ओके हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? वेलकम टू फौजी बैच। और आज अपन कर रहे हैं नया चैप्टर चालू, that is chapter number 10 percentage. ये छोटा है, I know पिछला वाला चैप्टर बहुत बड़ा था, साढ़े तीन घंटे का आपका वो लेक्चर हो गया था, लेकिन ये जो आपका चैप्टर नंबर 10 है percentage, ये आपका छोटा सा है, 2 या 3 लेक्चर में आपका हो जाएगा। ओके, तो मेरे बारे में आप लोग सबको जानते ही हैं, ऑलरेडी मैं कोटा पूरे इंडिया में ऑलमोस्ट घूम चुका हूँ, हजारों बच्चों को गाइड कर चुका हूँ, अब आप लोगों को गाइड कर रहा हूँ। यस, मैथमेटिक्स aissee class 6 के मैथमेटिक्स के लिए। चलो तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो मित्रों अपन क्या पढ़ेंगे कि percentage होता क्यों है, क्यों जरूरी है, कैसे निकालते हैं, उसके कुछ बेसिक्स रूल और लास्ट में इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, बस खत्म, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, है ना। तो इंट्रोडक्शन में अपन क्या करते हैं भैया, इंट्रोड्यूस कराते हैं आपको। तो आज मैं आपको इंट्रोड्यूस कराने वाला हूं किससे, फिजिक्स से, आ, क्या बोलते हैं, percentage से। अब percentage से, percentage आपने सुना होगा स्कूल के रिपोर्ट कार्ड में आपको percentage मिलते हैं ना, आप बताते हो मेरे 70% आए, मेरे 80% आए, उससे एक सामने वाले को अंदाजा हो जाता है कि आप कैसे हो पढ़ने में। आपको इंडिविजुअल मार्क्स नहीं बताना पड़ता, फिजिक्स में इतने, किस केमिस्ट्री में इतने, बायो में इतने, है कि नहीं। तो आपको पता चल रहा है कि जो percentage है वो ओवरऑल इंफॉर्मेशन देता है। अब बोलोगे सर अगर ऐसा है तो एवरेज, आप बोलोगे एवरेज और percentage में अंतर क्या है, what is the difference between both, है ना। अब आप ये बोलोगे सर एवरेज भी तो वही बोलता था, बहुत सारे डाटा का एक डाटा जो बहुत सारे डाटा को रिप्रेजेंट करता था, उसी को तो एवरेज बोलते थे। देखो अंतर क्या है, ठीक है, ध्यान से सुनना ये बात है ना कि percentage भी एक तरीके से आपको ओवरऑल इंफॉर्मेशन देना है, दे रहा है सब चीज की, बट एवरेज और percentage में क्या अंतर है। एवरेज सिंगल सिंगल डाटा होते थे, बात समझ में आई, और उसमें से अपन एवरेज बोलते थे। वेयर एज percentage बोलता था रेशियो की बात करता है। Percentage क्या करता है, रेशियो की बात करता है कि इतने में इतना, इतने में इतना, ओवरऑल रेशियो को बताता है और ये ओवरऑल डाटा को बताता था। तो ये बहुत बड़ा अंतर है। अभी जब अपन आगे percentage को पढ़ेंगे ना तो आपको ये बात चमक जाएगी। जैसे एवरेज क्या नंबर्स का होता था 2 4 6 8, अब ये जो percentage है ये अपन निकालेंगे रेशियोज का कि हर सौ में से कितना। तो देखो percentage क्या है, Feel करना है, रटना कुछ भी नहीं है। देखो मैं फिर से बता रहा हूं, रटने के लिए कम से कम कम से कम कम से कम छांट छांट के आपको मैं देता हूं कि भाई ये याद करना पड़ेगा, वो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है इसीलिए, अदरवाइज वो भी याद नहीं करना, वो भी खाली समझने की चीज है। और वो भी आया कहां से वो भी मैं आपको बताता हूं, बट एग्जाम में आप उतना लंबा कर तो नहीं सकते, कितना कम टाइम रहता है आप लोगों के पास, इसीलिए मैं खाली दो चार फॉर्मूले आपको बोला हूं कि ये याद करना है, अदरवाइज मैं आपको कभी कुछ नहीं रटाऊंगा, सिर्फ समझना है, रट के कोई फायदा नहीं है, सिर्फ समझ के फायदा है। यस, चलो नाउ फिल करना है, रटना नहीं है बिल्कुल भी। ओके समझ गए। Percentage का मतलब होता है पर हंड्रेड, सौ में से कितना, पांच सौ में कुछ है कोई बात नहीं, सौ में कितना ये बताओ, दस में कुछ है भाई सौ में कितना ये बताओ। तो सौ में जब आप कुछ बताते हो, सौ में एक सौ बीस, सौ में दस, सौ में पांच, तो उसको कहते हैं percentage. मान लो मैं बोलूं पांच नंबर आए हैं सौ में से, तो ये जो पांच होगा वो होगा percentage सौ में से। बस percentage का मतलब है सौ में कितना, उसको बोलते हैं percentage. तो percentage मींस पर हंड्रेड, सभी हंड्रेड के लिए, या फॉर एवरी हंड्रेड, सभी हंड्रेड के लिए कितना। तो पांच परसेंट मतलब हर सौ में से पांच, तो दो सौ में दस, पांच पांच दस, तीन सौ में पांच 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 पंद्रह, चार सौ में बीस, पांच सौ में पच्चीस। बात समझ में आई? तो हर सौ के लिए कितना वो बताता है आपको percentage. अब percentage क्यों इंपॉर्टेंट है भैया? Percentage आपने देखा होगा, अब क्यों इंपॉर्टेंट है, Feel करना मेरे से, मेरी, मेरी बात को Feel करना। मान लो आप एक शॉप चलाते हैं, बहुत बड़ी शॉप है, बहुत सारे कपड़े हैं, अब कपड़े में डिस्काउंट देना है, तो अब आप एक काम करोगे कि आप हर एक एक कपड़े के टैग में लिखोगे कि ये 500 नहीं, ये 490 का, ये इतने का नहीं, इतने का, इतने का। क्या करते हैं, बाहर बोर्ड लगा देते हैं ट्वेंटी परसेंट ऑफ, है ना। अब हो सकता है किसी कपड़े के लिए वो ट्वेंटी परसेंट सिर्फ दस रुपए हो, हो सकता है किसी कपड़े के लिए ट्वेंटी परसेंट हजार रुपए हो। तो अब अलग अलग लिखना नहीं पड़ा ना, आपने एक बोल दिया, पूरे शॉप के बाहर लगा दिया ट्वेंटी परसेंट ऑफ, मतलब हर सौ में से बीस रुपए कम। अब अगर सौ रुपए का कपड़ा है तो बीस रुपए कम, दो सौ रुपए का कपड़ा है तो चालीस रुपए कम। बात समझ में आई? हर कपड़े का आप फिर खुद अंदाजा लगा लेते हो आप, है ना, कुछ खरीदने का है, अच्छा ट्वेंटी परसेंट ऑफ तो ये इतने का है, तो ये अच्छा इतने का पड़ेगा। बताने नहीं पड़ा ना आपको कि ये कपड़ा कितने का, वो कपड़ा कितने का, किसमें कितना कम हो रहा है आपका पैसा। तो आपने एक ओवरऑल बोल दिया कि इतना परसेंट डिस्काउंट, तो थर्टी परसेंट ऑफ। जैसे अभी बीच बीच में हम लोगों के कोर्स में ऑफ लगते रहते हैं ना, तो आप लोग टाइम से देखा करो, यूट्यूब में आया करो प्रॉपर, है ना, फॉलो किया करो हर जगह, ताकि जब भी कोई भी ऑफर निकले तो आप लोगों को भी पता चले। यस, फिर आप शॉपिंग गए हो तो ऑफर वगैरह आते हैं, आपके रिपोर्ट कार्ड होते हैं, रिपोर्ट कार्ड में अगर मान लो आपके रिपोर्ट कार्ड में आए हैं नब्बे परसेंट, मतलब हर सौ में से आपको नब्बे मिले हैं, तो दो सौ में कितने मिलेंगे, एक सौ अस्सी। तो बस हर सौ में से कितना, यही बताता है आपका percentage. जैसे डोरेमोन का है 99 परसेंट मतलब 100 में उसका एक ही नंबर कटा। मतलब 200 में बस उसका दो नंबर कटा 300 में बस उसका तीन नंबर कटा। बात समझ में आई? डोरेमोन, वही मिनियन के 95 परसेंट मतलब 100 में से 95 95 परसेंट का मतलब 100 में से 95 मोटू मोटू को मिले 85 भाई साहब के 15 नंबर कट गए 100 में तो 200 नंबर का पेपर होता तो 30 चमक रहा है कैडेट्स क्यों काम का है? ये वाला तो शॉपिंग वाला तो एकदम Feel आ गया होगा कि हाँ हर एक एक कपड़े का बताएँगे, इसमें दो सौ रुपए ऑफ़िस में तीन सौ, चार सौ, उससे अच्छा क्या बताते थे? तीस परसेंट ऑफ़। अब आप अपने कैलकुलेट करते रहो जितना एमआरपी उसके हिसाब से, क्योंकि सब कपड़े की एमआरपी अलग है ना। कोई 400 का है, कोई साढ़े चार सौ का है, कोई 700 का है, कोई हज़ार का है, कोई 1200 का है, कोई 1300 का है, हर कपड़ा अलग अलग रेट का है। तो सब में अलग अलग डिस्काउंट होगा तो वो खाली percentage बताने से हो जाता है कि 100 में 30 ऑफ़। अब 500 का है तो कितना ऑफ़? 100 में 30 था तो 500 में कितना हो जाएगा? फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एक सौ पचास। ये सब कैलकुलेट करेंगे, बस एक बार रफ आइडिया दे रहा हूँ कि आपको percentage क्यों ज़रूरी है। क्लियर? आपके मार्क्स वार्क्स जितने भी आते हैं सब percentage में बताते हैं अपन, तो बहुत सारा डाटा को अपन percentage से बताते हैं। अच्छा, प्रोबेबिलिटी अगर बताते हैं ना अपन, इतना परसेंट प्रोबेबिलिटी है, है ना, आज बारिश होगी कि नहीं होगी, आप गूगल में सर्च करते होगे तो लिखा रहता है चालीस परसेंट, पचास परसेंट, चालीस परसेंट मतलब सौ में से चालीस, मतलब आधा भी नहीं, प्रोबेबिलिटी उससे भी कम, नब्बे परसेंट मतलब सौ में से नब्बे, समझ रहे हो? तो percentage हर जगह काम आता है, मेडिकल में, ठीक है, रिसर्च में, आपका शॉपिंग में, डे टू डे लाइफ में, हर जगह percentage काम आता है। ये बात क्लियर आ गई सबको? यस, चलो तो अब आगे आते हैं। अब जैसे बैंक को अगर मैं लोन अगर मैं, अब आप जब बैंक जाओगे अगर लोन लेने या अपना पैसा डालोगे तो आपको इंटरेस्ट मिलता है कुछ percentage, तो वो परसेंट में होता है। अब ऐसे तो नहीं बोल सकते कि आप सौ रुपए डालोगे तो इतना परसेंट, आठ रुपए, आप दो सौ रुपए डालोगे तो सोलह रुपए, percentage बताते हैं। अब आप, आपको कितना डालना है आप बताओ। मान लो आपने एक करोड़ डाले तो उसका भी आठ परसेंट कितना होगा वो आपको तुरंत आप कैलकुलेट कर सकते हो, या आपने सौ रुपए डाला तो उसका आठ परसेंट आठ रुपए हुआ। बात समझ में आई? तो percentage में बोलते हैं। तो जैसे only eight percent interest per annum, तुम आ, तुमको कितना लोन चाहिए बताओ, आठ रुपए के इंटरेस्ट में लगेगा, बताओ कितना चाहिए, कितना चाहिए, कितना रुपया चाहिए, बताओ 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 बताओ। तो ऐसे अपन बोलते हैं हर सौ में आठ रुपए आपको देने पड़ेंगे। जैसे अगर आप हमसे सौ रुपए लेते हो, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट का मतलब ब्याज, ये भी पढ़ेंगे अपन अभी, आपका नेक्स्ट चैप्टर जो है ना वो यही है, प्रॉफिट लॉस एंड इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट भी पढ़ेंगे अपन next chapter, profit loss and interest, ठीक है। तो आठ परसेंट इंटरेस्ट का मतलब ब्याज, सौ में से कितना रुपए देना है, आठ। तो अगर आपने मेरे से सौ रुपए लिए तो आपको मेरे को कितना रुपए देना पड़ेगा, आठ। लेकिन सौ की जगह अगर आपने मेरे से कितने लिए, हजार, दस गुना ज्यादा, तो ये भी कितना हो जाएगा, दस गुना ज्यादा, तो आपको, आपको कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा मेरे को, अस्सी। सौ में आठ, सौ में कितना देना पड़ता? आठ। तो खुद सोचो, एक हज़ार में कितना देना पड़ेगा? अस्सी। तो percentage से ये पता चल गया ना कि अच्छा आठ परसेंट देना है। अब आप मेरे से कितना अमाउंट ले रहे हो, उसके हिसाब से आप देख लो कि अच्छा आपको कितना देना पड़ेगा। बात समझ में आई? जैसे 500 में कितना? 100 में आठ तो 500 में 40 फाइव एट फोर्टी। चालीस रुपए आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा साल भर का। साल भर का, साल भर अगर आप मेरे से पांच सौ रुपए रखोगे, लोगे तो उसका इंटरेस्ट आपको कितना देना पड़ेगा? चालीस रुपए। अगर ये इंटरेस्ट हुआ तो आठ परसेंट का। तो हर कंपनी बता देती है भैया, आप कार लेने जाओगे तो कार लोन आठ परसेंट का, घर लोन नौ परसेंट का, है ना? और पर्सनल लोन लोगे तो ग्यारह बारह परसेंट का। तो अलग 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 percentage बता देते हैं। तो percentage से आपको पता चल जाता है कि अच्छा इतना लिए तो उसका उसका इतना परसेंट देना पड़ेगा। मतलब हर सौ में से उतना रुपए आपको साल भर के एंड में एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। बात समझ में आई? चलो तो अब आपको मतलब बेसिकली अभी तक मैं इंट्रोडक्शन में और इसमें ये क्लियर हो गया होगा कि percentage होता क्या है। Percentage का मतलब हर सौ में से कितना। फिर से रिपीट कर रहा हूं कैडेट्स, पास आ जाओ मेरे। क्या percentage का मतलब हर सौ में से कितना, percentage का मतलब हर सौ में से कितना। बात समझ में आई? और क्यों इंपॉर्टेंट है बात समझ में आ गई। हर जगह काम आता है, बैंक, आपके घर, आपके काम में, है ना, अब मेडिकल में, हर जगह आपके काम आता है। चलो नाउ percentage की जरूरत क्यों पड़ी, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, है ना। बट यहां पर मैं फिर से इसको डाला हूं, क्यों? ताकि मैं आपको कंपेयर कर सकूं कि दो चीजों से, एवरेज से और percentage से। ठीक है, एवरेज और percentage, ये दो किस खेत की मूली हैं, आज अपन ये देखेंगे कैसे कैसे दोनों अलग अलग फील्ड ऑफ इंटरेस्ट की बातें हैं। मतलब फील्ड ऑफ uh, पूरी अलग अलग हो गई। एवरेज अलग चीज को बताता है, percentage अलग, दोनों का पूरा फील्ड ही अलग है। ओके, दोनों की सारी जमीन ही अलग है, है कि नहीं? चलो तो देखते हैं कैसे। मान लो मैं अगर एवरेज बोलूं तो एवरेज 90, 95 और 80 का, ये तीनों को ऐड करके डिवाइड बाई थ्री करूंगा, है कि नहीं? तो वो इसका ओवरऑल डाटा दे देगा, एक ऐसा डाटा जो इसके पूरे को बताता है। बात समझ में आई? चलो तो मान लेते हैं, फटाक से कर लेते हैं, कितना आएगा, 80 प्लस 90 प्लस 95, कितना आ गया 265, and then now divide by three, तो आपका आंसर आ गया 88.3%। इसके कितने आ गए 88.3। एवरेज, एवरेज निकाल रहा हूं, इसका भी एवरेज निकाल रहा हूं। इसका एवरेज क्या करूंगा, इन चारों के marks divide by four, forty plus forty one plus forty seven plus thirty eight, one sixty six divided by four, इसका आ गया 41.5। क्या आप बता सकते हो दोनों में से कौन होशियार एवरेज देख करके?
नहीं बता सकते, क्योंकि इसका जो ये सारे मार्क्स हैं वो 50 में से हैं, उसके जो मार्क्स हैं वो 100 में से हैं, तो पूरा अलग अलग हो गया ना। तो ये जो 88.3 है वो इन डाटा को रिप्रेजेंट कर रहा है, इन तीनों को, लेकिन कितने में से? 100 में से। और ये जो डाटा है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? इन चारों को। कितने में से? 50 में से आए हैं। तो बस इन चारों का एवरेज, इन चारों डाटा का एक डाटा जो इन चारों डाटा को बताया वो ये है। ये एक ऐसा डाटा है जो इन तीनों डाटा को बता रहा है। तो एवरेज तो क्या बताया? ओवरऑल बताया। Percentage भी ओवरऑल बताता है, लेकिन percentage बताता है हर 100 में से कितना, तो आप कंपेयर कर सकते हो सबका percentage निकाल के। फिर चाहे कोई टोटल 20 नंबर का पेपर दिया हो, कोई 50 नंबर का दिया हो, कोई 100 नंबर का दिया हो, बात समझ में आई? जो एवरेज है वो सीधा सीधा डाटा का एवरेज दे देता है कि ये सब डाटा का एक नंबर है ये। बात समझ में आई? वो ये नहीं बताता कितने में से, कितने में से, रेशियो नहीं बताता है। ये ये रेशियो नहीं बताता है। बात समझ में आई? ये जो आपका रेशियो बिल्कुल भी नहीं बताता है, percentage बताता है। अब मान लो ये कितने नंबर आए टोटल, सबको ऐड किया था अपन ने, कितना है? नब्बे, अस्सी, नब्बे, अस्सी और 95, कितना है? 265। तो इसके मार्क्स आए 265, कितने में से? टोटल 300 में से। टोटल कितना? 100, 200, 300, 300 में से इतने आए। और इसके कितने आए? 100, 200, 200 में से आए। 200 में से कितने आए? 200 में से कितने आए देखते हैं, है ना। मैं छोटा हो जाता हूं, मैं छोटा हो जाता हूं, चलो इसके कितने आए? 40 प्लस प्लस अरे रे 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 plus 41 plus 47 plus 38, 166। बात समझ में आई? तो 300 में उसके कितने आए? 265, और 200 में इसके कितने आए? 166। अब percentage का मतलब क्या? हर 100 में से, हर 100 में से। बात समझ में आई? तो अभी वो 300 में से उतना है, तो 100 में कितना होगा? Divide by three, divide by three, उसको 3 से डिवाइड कर दो तो 265, 265 डिवाइड बाई 3, ऊपर नीचे दोनों 3 से डिवाइड किए तो आ गया 88.3, वही आया था 88.3 आउट ऑफ 100। 100 में से आए इसके 88.3। और अब इसका निकालने के लिए क्या करेंगे? 2 से डिवाइड करेंगे, 166 डिवाइड बाई 2, आपका आंसर आ रहा है 83। तो ये जो आपका आया वो आया 83 आउट ऑफ 100। 100 में से 83, इसका इसका कितना आया? 100 में से 83, उसका कितना आया? 100 में से 88.3। अब आप बोलोगे कौन होशियार है? भैया वो ज्यादा होशियार है, उसके ज्यादा percentage आए। बात समझ में आई? तो percentage रेशियो बताता है 100 में से कितना, वो ओवरऑल डाटा को तो बताता ही है, बट वो रेशियो बताता है 100 में से कितना, और एवरेज वो काम नहीं करता। बोलो चमक गया क्या कैडेट्स? पक्का एवरेज और percentage दोनों के बीच एकदम क्लियरिटी हो गई, पक्का ना? चलो very good very good very good. ये अपना पहला लेक्चर है percentage का। ओके चलो जल्दी से आगे बढ़ते हैं। How to calculate percentage, percentage कैसे निकालते हैं? तो आपने बोला सर अभी तो निकाला, यही तो परसेंट हो गया 88.3 और 83, 100 में से निकालना है। तो वो कैसे निकालेंगे, वो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले आपको क्या करना है, रेशियो निकालना है। क्या करना है, रेशियो, कितने में से कितना। याद रखना आप रेशियो का ही percentage बता सकते हो, बाकी और किसी का नहीं। अब अगर कोई नंबर भी है तो उसको आप रेशियो मानोगे अपॉन वन, जैसे टू है तो टू अपॉन वन, अब वो रेशियो आ गया तो रेशियो का आप percentage बता सकते हो। Percentage हर 100 में से कितना बताता है, तो आपके पास कुछ होना चाहिए ना रेशियो की, इतने में इतना, तब तो 100 में निकालोगे, नहीं तो कैसे निकालोगे, है कि नहीं? चमक रहा है कैडेट्स, पक्का है ना? चलो वेरी गुड। तो how to calculate percent, तो कैलकुलेट percentage कैलकुलेट करने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास होना चाहिए रेशियो। अब इस रेशियो को अगर आप 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका पास आंसर आ जाएगा। जैसे देखो इसको मैं अगर 100 से डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देता इंटू 100, तो दो जीरो दो जीरो कट गए, दिस डिवाइड बाई थ्री कितना आ गया 88.3, और यही अपना क्या है percentage, हर 100 में से कितना, तो 100 में से 88.3, तो percentage आ गया 88.3। इसको भी अगर मैं 100 से मल्टीप्लाई कर देता, 100 से मल्टीप्लाई कर देता तो दो जीरो ने दो जीरो को बेरहमी से मार डाला, बड़ा दुख हुआ। तो 166 बाई टू इज 83, कितना आ गया 83%। बात समझ में आई? तो बस क्या करना है, रेशियो निकालना है और रेशियो को किससे मल्टीप्लाई कर देना है, 100 से। जैसे एग्जांपल करके देखते हैं, देखो percentage मींस पर 100 और for every 100। Yes, now थक गया भैया बोलते बोलते इतना तेज तेज। चलो, I student got 450 marks out of 500, 450 number लाया है भैया, तालियां होनी चाहिए। 450 मार्क्स कितने में से, 500 में से, तो percentage क्या होगा, है कि नहीं? तो आप बोलोगे चलो सर पहले तो रेशियो चाहिए, <clears throat> तो रेशियो आ गया। अब क्या करना है, रेशियो आ गया <clears throat> 450 500 में से, तो इंटू 100 कर देता हूं, है कि नहीं? ये रेशियो आ गया, मतलब देखो 450 नंबर आए कितने में, 500 में, तो एक नंबर में कितना आया, अरे 450 मार्क्स आए कितने में से, 500 में से, तो हर एक मार्क्स में कितना मार्क्स आया, 450 अपॉन 500। हर एक मार्क्स के लिए उसके कितने मार्क्स आए जो दो, दोनों को डिवाइड करने के बाद आएगा, तो 100 में से कितने आएंगे इंटू 100। बात समझ में आई? तो रेशियो को जब भी आप, और कर क्यों रहे ये भी बात समझ में आई क्या, ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, चाहे वो मैं हूं चाहे कोई भी हो, है ना, ब्लाइंडली फॉलो कुछ भी नहीं करना है। सब चीज का रीजन जानने के बाद क्यों, सवाल उठाओ, क्यों क्यों क्यों, जब जवाब मिले ना तो आपका दिमाग भी डेवलप होगा। और ये आदत बहुत अच्छी है पूछने की, क्यों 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 हो रहा है चीजें। तो आप इंटू हंड्रेड क्यों कर रहे हो, क्योंकि देखो 500 में से आपके 450 आए 500 नंबर में, तो एक नंबर में आपके कितने आए 450 अपॉन 500। अब एक नंबर में आपको इतने आए तो 100 में कितने आएंगे इंटू हंड्रेड, और यही आपका आ जाएगा percentage, दो जीरो ने दो जीरो को फिर से बेरहमी से मार डाला है ना, तो देखो कितना आ जाएगा ये फाइव वन जा फाइव फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव ज़ीरो नब्बे परसेंट आए बच्चे के। <sighs> इजी था, बस रेशियो निकालना है, सौ से मल्टीप्लाई करना है। क्यों करना है ये भी मैंने आपको बता दिया। चलो आगे बढ़ते हैं जल्दी से। ज्ञान की बात, ज्ञान की बात लेते हैं, ठीक है। तो देखो जब भी कन्वर्ट करना हो फ्रैक्शन को percentage में तो क्या करो, सिर्फ़ सौ से मल्टीप्लाई कर दो। यही बताया ना मैंने अभी, क्यों क्यों कर रहे हैं ये क्लियर सबको, क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये क्लियर पक्का सबको क्लियर क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं? क्योंकि एक में से आपका आया तो सौ में से निकालना है, क्योंकि percentage का मतलब क्या होता है, हर सौ में से कितना, तो इसीलिए सौ को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। डन। चलो अब फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट करना है तो क्या करना है, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। ज्ञान की बात है, डायरेक्टली फ्रॉम कृष्ण जी, लेना है तो ले लो, नहीं लेना है तो भी लो, नोट डाउन करो, क्योंकि हमारी ज़िम्मेदारी है। अब आपने इस ट्रेन में बैठे हो, ये ट्रेन जो आपकी जा रही है चुक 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 कहां, Sainik School की तरफ। अब अगर आप पूरे साल भर इस ट्रेन में बैठे रहोगे, इस ट्रेन के मजे लोगे, है ना, पूरी चीजों को देखोगे, तो गारंटीड है कि आप वहां तक पहुंच जाओगे। लेकिन अगर आप ट्रेन से उतर गए तो हम क्या करें भैया, हम तो गाड़ी चला रहे हैं, है ना, हम ध्यान भी रख रहे हैं कि भाई कोई ना उतरे, बट अगर आप जबरदस्ती उतर जाओगे ट्रेन से तो हम क्या करें, है ना। तो अगर आप हमारे साथ है, सारे टेस्ट दे रहे हो, लाइन से जो भी आ रहे हैं, सारे Lectures देख रहे हो जितने भी अपलोड हो रहे हैं इस फौजी बैच में, तो हम सौ प्रतिशत आपको कह सकते हैं कि आपका Sainik School में होना निश्चित है, एकदम निश्चित है, ठीक है। चलो, क्योंकि हम जिस तरीके से पढ़ा रहे हैं ना, सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है कि बस भाई एग्जाम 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 क्वालिफाई हो जाए, आपका ब्रेन डेवलप हो, ब्रेन डेवलप होगा तो आप इंटरव्यू जितनी भी चीजें हैं सब चीज को क्रैक कर पाओगे, आपके अंदर का कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, और एक बार आपके अंदर का कॉन्फिडेंस बढ़ गया तो भाई साहब बस आप करोड़ों बच्चों को पीछे छोड़ दोगे। और यही हमारा टारगेट है कि वापस से, you know, जैसे बोला जाता है कि वापस से चार पांच हजार साल पहले जो इंडिया का पावर था वो वापस लेके आना है, तो वो आप लेके आ सकते हो जब आप चीजों को समझोगे ना, ना, रटने के जगह। बात समझ आई? चलो, तो फ्रैक्शन को जब भी percentage में कन्वर्ट करना है अपन को सौ से मल्टीप्लाई करना है, क्यों मैंने आपको बता दिया। और उल्टा करेंगे तो सौ से डिवाइड करेंगे। अब percentage दिया है और आपको उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, मान लो मैं बोलूं टेन परसेंट, अब टेन परसेंट इसको आपको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सौ से डिवाइड, तो वन में बाई टेन, दस में से एक, मतलब सौ में से दस, दस प्रतिशत का मतलब क्या है, सौ में से दस। तो जैसे ही सौ डिवाइड करोगे आपको क्या मिल जाएगा, फ्रैक्शन। डन, नोट डाउन कर लो। देखो स्क्रीनशॉट तो आप ले नहीं सकते ऐप में, है ना, फॉर सिक्योरिटी रीजंस आप स्क्रीनशॉट ले नहीं सकते, तो स्क्रीन को पॉज करके प्रॉपर नोट्स बनाओ, नहीं तो भैया प्रॉपर नोट्स नहीं बनाओगे ना तो पूरा ढह जाएगा। जितना आप पहाड़ बना रहे हो ना अपने दिमाग में पूरी पढ़ाई का, वो पूरा ढह जाएगा। उसको पूरे स्टोर करके रखना है ना अच्छे से, मजबूत कॉलम वॉलम देने हैं, तो वो आपके प्रॉपर नोट्स हैं। नोट से क्या होगा कि आपको दोबारा ये लेक्चर देखने की जरूरत नहीं है, आपने पेज पलटे, वाह भाई वाह, पूरा का पूरा वापस दिमाग में आ गया। क्योंकि इंसान की फितरत है भूलना, वो आपकी प्रॉब्लम नहीं है, दुनिया में पूरे करोड़ों लोगों की है, सबकी है, इंसान भूलता ही है चीजें, तो आपको नोट डाउन करके रखनी है, नोट्स जितने प्यारे प्यारे का मतलब ये नहीं कि तुम वेस्ट कर रहे हो time, red colour, blue colour, green colour, black, एक पेन या दो पेन से करो, बट ईमानदारी से हर एक एक चीज जो है उसको नोट डाउन करो। वो होता है सुंदर नोट। सुंदर नोट का मतलब नहीं कि जो सच में सुंदर दिखे, सुंदर नोट का मतलब जिसमें सब कुछ हो। बात समझ में आई? चलो डन, क्वेश्चन करें फटाक से, फटाक से क्वेश्चन करते हैं। What is the percentage form of, इन तीनों का आपको percentage फॉर्म बताना है। स्क्रीन को पॉज करो और अटेम्प्ट करो जल्दी से। कर लिया अटेम्प्ट आप लोगों ने? चलो जल्दी से देखते हैं। थ्री बाई फोर पहला क्वेश्चन कर रहे हैं, थ्री बाई फोर। सर इसको percentage में कन्वर्ट करना है तो इंटू सौ, चार, चार में से तीन है ना, तो सौ में से निकालना है। चार में से तीन आया था तो एक में से कितना हो गया, थ्री बाई फोर, तो सौ में से इंटू हंड्रेड, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, टू बच गया, फोर फाइव जा twenty, twenty five into three seventy five percentage. Question number two पे आते हैं। आसान था, आसान था कि नहीं कैडेट्स? और मैं बार बार कह रहा हूं खुद से अटेम्प्ट करो, क्योंकि जब आप खुद से अटेम्प्ट करोगे ना तो आपको आपकी गलती पता चलेगी, आप कहां अटक रहे हो पता चलेगा, और जब वो पता चलेगा ना तो फिर उसके बाद अगर मैं सॉल्यूशन दूंगा तो आपको चमक जाएगा, ओ भाई साहब ये ऐसे होता है, ये गलती थी। बात समझ में आई? चल पक्का। चलो तो 0.4, तो 0.4 का मतलब क्या है, फोर बाई टेन। ऊपर कितने डेसिमल, कितने नंबर के आगे से डेसिमल हटाया, एक, तो नीचे कितना जीरो आएगा, एक, है ना, तो फोर बाई टेन। अब इसको percentage में कन्वर्ट करने के लिए इंटू हंड्रेड, एक जीरो ने एक जीरो को मार दिया, आंसर आ गया आपका चालीस प्रतिशत। percentage मतलब प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, सौ प्रतिशत सही। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने ये रहा, 0.08, इसका मतलब क्या लिखा हुआ है, एट बाई हंड्रेड। सर कैसे लिख दिया? अरे भैया ये देखो ना, कितने नंबर के आगे से आपने डेसिमल हटाया, दुई, तो नीचे कितना जीरो आएगा, दुई, तो इंटू हंड्रेड, सौ ने सौ को मार दिया, ये आ गया एट परसेंट। कितने लोगों के तीनों का आंसर सही थे? अपने आप को शाबाशी दो, वाह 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 सौरभ, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। अपने अंदर इंजॉयमेंट लाओ यार, सेलिब्रेट करो। जब तक चीजों के लिए आप खुश नहीं रहोगे ना, आपके साथ अच्छी सी चीजें नहीं आएंगी। आप जितना खुश रहोगे आपके आजू बाजू उतनी अच्छी चीजें होंगी, उतना अच्छा चीजें होगा। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? यस। चलो अगला क्वेश्चन में चलते हैं। अरे एक दो तीन चार पांच क्वेश्चन करने हैं, जल्दी जल्दी स्क्रीन को पॉज करो और अटेम्प्ट करो। स्क्रीन को पॉज करके अटेम्प्ट कर लेना भैया, नहीं तो पाप पड़ेगा, देख लो, बता रहा हूं मैं, फिर मेरे को मत बोलना। चलो ठीक है, percentage फॉर्म बताना है 0.15, तो पंद्रह बाई सौ। कैसे सर? दो नंबर के आगे से डेसिमल हटाया तो नीचे दो जीरो लगा दिए, इंटू हंड्रेड, दो जीरो ने दो जीरो को मार दिया, fifteen percent C is the correct answer. Sir एक लाइन में आंसर आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्क्रीन को पॉज करो और अटेम्प्ट करो।
कर लिया अटेम्प्ट, स्क्रीन को पॉज करके चलो पा-, पांच परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो क्या करते थे, सौ से divide upon hundred, five one जा फाइव, फाइव टू जा ten, twenty, one by twenty is the fraction. खत्म, खेल खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, स्क्रीन को पॉज करो, अटेम्प्ट करो। What is the fraction form of, इसका फ्रैक्शन फॉर्म बताना है, ये percentage दिया हुआ है। स्क्रीन को पॉज करो और गलत सही कुछ भी एक बार पेन गो दो तो अपने अंदर का डर हटाओ तो कैडेट्स। हाँ चलो कर लिया अटेम्प्ट। अब ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में किसमें है, मिक्स्ड, तो सबसे पहले किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, इसको करना पड़ेगा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। वो कैसे करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं फिर ऊपर वाले से ऐड, तो फोर टू जा एट, फोर वन जा four, forty eight, forty eight plus three, forty eight, forty nine, fifty, fifty one, तो ये आ गया fifty one by four percent. अब परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, डिवाइड बाई हंड्रेड, तो फिफ्टी वन बाई फोर था ही into hundred. Fifty one prime number है क्या, मेरे ख्याल से किसी चीज से नहीं जाएगा, तो fifty one by four hundred option दिया हुआ है, ऑप्शन ए। इजी था। तो पहले क्या करना है, अगर मिक्स्ड फ्रैक्शन है कहीं तो उसको कन्वर्ट करो इम्प्रॉपर में, ये तो हमेशा करना पड़ता है जब भी आता है। फिर इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने के बाद percentage को फ्रैक्शन करने के लिए डिवाइड बाई हंड्रेड, तो four into hundred is four hundred. आ गया, यस आ गया आंसर, है ना, मिनियन के जैसे डांस करो, ये ये आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर ये रहा। What is the fraction form of seven two by three percent? What is the fraction form of seven two by three percent? चलो जल्दी से स्क्रीन को पॉज करके अटेम्प्ट करेंगे सभी कोई। चलो थक गया मैं, जल्दी से क्वेश्चन करते हैं। सेवन टू बाई थ्री, तो सबसे पहले इसको कैसे में कन्वर्ट करना पड़ेगा, इम्प्रॉपर। सेवन थ्री जा twenty one plus two twenty one twenty two twenty three, तो twenty three by three percent. Fraction में कन्वर्ट करने के लिए इसको क्या करेंगे, ट्वेंटी थ्री बाई थ्री तो था ही, एक सौ से डिवाइड और, तो twenty three by three hundred, twenty three by three hundred, तो आंसर आ जाएगा twenty three by three hundred. B is the correct answer. चमक गया, पक्का चमक गया सबको, चलो वेरी गुड। नेक्स्ट, आज का लास्ट, आज का लास्ट, फिर अगले लेक्चर में करेंगे, फिर आपका होमवर्क रहेगा उसके बाद। चलो, what is the percentage form of 0.35? What is the percentage form of 0.35? जल्दी से को सॉल्व करो। फ्रैक्शन से percentage करना है। आप बोलोगे वेरी गुड, तो 35 बाई हंड्रेड, दो डेसिमल हटाए नीचे से, इनटू percentage के लिए क्या करते हैं 100, तो दो जीरो दो जीरो कट गए, 35% B is the correct answer. Easy था, पक्का। बहुत इजी था percentage चैप्टर ही बहुत इजी है, क्यों करना है इतना Feel लेके पढ़ाया, इनटू हंड्रेड क्यों कर रहे हैं, डिवाइड बाई हंड्रेड क्यों कर रहे हैं। पसंद आया कैडेट्स? जितने भी लोगों को अगर पसंद आया तो देखो भाई आप लोगों को पता है ये बोर्ड वर्क करने में हम लोग कितनी मेहनत कर रहे हैं। फिर आपका मॉड्यूल हर चैप्टर में पचास से ज्यादा क्वेश्चन है हर चैप्टर में, है कि नहीं? और अब बीच बीच में चैप्टर नंबर नाइन में तो आपके 90 क्वेश्चंस हैं, आप समझ रहे हो, एक एक क्वेश्चन पिक्ड किए हुए, exercise one, exercise two, exercise three. Exercise one में दो दो सेक्शन है, section A, section B, C, अलग अलग टॉपिक वाइज। एक लेक्चर पढ़े तुरंत उसका क्वेश्चन, दूसरा लेक्चर पढ़े तुरंत उसका question. Are you getting my point? तो होमवर्क करेगा इंडिया तभी तो कैडेट बनेगा इंडिया। तो आपको सेक्शन ए होमवर्क करना है, ओके, फिर उसका पूरा वीडियो देखना है, उसका सॉल्यूशन देखना है, फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में जाना है। यस, तो हम क्या कह रहे हैं कि हम इतनी मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, तो आप भी एक काम कर सकते हो, आपके आसपास या आपके कोई फ्रेंड्स, फ्रेंड्स तो होंगे स्कूल तो आप जाते ही हो, है ना, तो उनमें से कोई भी अगर Sainik School की तैयारी कर रहा है या Navodaya स्कूल की तैयारी कर रहा है तो उसको इस कोर्स के बारे में बोलो। Navodaya भी मैं क्यों बोल रहा हूँ, एक बात ध्यान रखना, अगर आप, आप खुद बताओ, आप जब फोर्थ में आ गए तो फिर थर्ड इजी लगता है, फिफ्थ में आ गए तो फोर्थ इजी लगता है। तो अगर आपने Sainik School की तैयारी कर ली तो Navodaya तो आपके लिए ऐसे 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 होगा। बात समझ में आ रही है? तो ये कोर्स आपका Navodaya सैनिक दोनों के लिए है, क्योंकि Navodaya में इससे हल्का सा लेवल कम है, है पूरा यही चीज डिट्टो पूरा मैथ सही है, बस हल्का सा लेवल कम है इससे, है ना, क्वेश्चंस का लेवल हल्का सा कम है। तो अगर आपने ये कर लिया तो सोचो Navodaya कितना ईजी हो जाएगा आपके लिए। तो अगर आपके कोई भी फ्रेंड्स है जो Navodaya या सैनिक की तैयारी करना चाह रहे हैं तो उनको आप ये शेयर करो, है ना, उनको आप बोलो कि फौजी बैच में एनरोल हो, है ना, हमको भी सपोर्ट मिलेगा, है कि नहीं, हम भी आपके लिए और ऐसे मेहनत करते रहेंगे दिन रात आपके लिए। यस, चलो तो, तो कैसे हैं आप लोग, कैसा लगा आपको लेक्चर, क्या आपको समझ में आया percentage क्या होता है क्या नहीं, क्यों इंपॉर्टेंट है, और एवरेज भी आपको ओवरऑल डाटा बताता है, percentage भी ओवरऑल बताता है, तो दोनों में अंतर क्या है? अगर आपको ये सारी चीज समझ में आई है तो मुझे कमेंट में जरूर बताएँ। यस, चलो अब अगर आप भी चाहते हो फौजी बैच में एनरोल करना, कैडेट्स बनना, है ना, सैनिक और Navodaya की तैयारी करना, तो मैं आपको डिटेल्स बता देता हूं। आप सबसे पहले ऐप डाउनलोड कर सकते हो, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, या प्ले स्टोर में जाके edu mansion E D U space M A N S I O N search कर सकते हो, तो आपको ये ऐप आएगा। ये ऐप आपको इंस्टॉल करना है, फिर ओपन करना है। जैसे ही आप ये ओपन करोगे, ये ऐप को ओपन करोगे तो आपको ये ऐप मिलेगा। आप रजिस्टर कर लोगे, उसमें अपना नाम अगर डाल देना, सिर्फ नाम नंबर आपको डालना है, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। जैसे ही आप रजिस्टर करोगे उसके बाद आप स्टोर वाले सेक्शन में जाओगे तो वहां पर आपको कोर्सेज दिखाई देंगे। इसमें से ये जो फौजी बैच वाला है इसमें आपको जाना है, और ये जैसे ही इसमें जाओगे तो देखो आपको यहाँ पर कूपन कोड वगैरह भी जो भी अगर अवेलेबल है, जो भी ऑफर्स आपके लिए है वो भी आप इसको क्लिक कर सकते हो। इसको क्लिक करोगे तो आपका रेट कम हो जाएगा, ऑलरेडी अभी कम है, इससे भी और कम हो जाएगा। यस, ये, ये ऑफर्स है तक सिर्फ फिफ्थ ऑफ सितंबर तक के लिए। ओके, चलो फिर आपको यहाँ पर पूरी डिटेल मिल जाएंगी, कितने वीडियोस हैं, क्या है, ए टू जेड चीज आपको इस कोर्स में मिल जाएगी। फिर उस कोर्स के अंदर आप जाओगे कंटेंट सेक्शन में, कहां पर जाओगे? कंटेंट सेक्शन में। ये ऊपर में दिख रहा है आपको कंटेंट सेक्शन। जैसे ही आप इस कंटेंट सेक्शन में जाओगे आपको पूरा पूरा ऐसे बैचेस फोल्डर्स मिल जाएंगे, mathematics, GK, English, IQ, monthly test, live classes, ये सारे फोल्डर्स मिल जाएंगे। और इन सब में फ्री कंटेंट भी है, ऐसा नहीं कि ये सिर्फ एक आपके लिए था। आप जाओगे तो देखोगे 13 फ्री कंटेंट, 13 Video Lectures आपके लिए मैथमेटिक्स में आप फ्री, आप जाके देख सकते हो कि हाँ भाई आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जीके में अभी 3 है, इस टाइप से आपके लिए टोटल 30 फ्री लेक्चर्स हैं। आप जाके जाओ, ऐप डाउनलोड करो और देखो, 30 फ्री लेक्चर्स आपके लिए है। एंड then अगर उसके बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो आप नीचे बाय नाउ में क्लिक कर सकते हो, या फिर अगर आपको इंस्टॉलमेंट में पे करना है, आप चाहते हो कि भैया एक साथ नहीं करना है इंस्टॉलमेंट में, तो आप इंस्टॉलमेंट वाला बटन भी क्लिक कर सकते हो। अगर आप इंस्टॉलमेंट वाला बटन क्लिक करोगे तो आपको इंस्टॉलमेंट की डिटेल आ जाएगी कि कब कब कितना कितना देना है। फिर आप पे में जाओगे तो आपका पेमेंट गेटवे आ जाएगा, या अगर आपको इंस्टॉलमेंट में पे नहीं करना तो आप डायरेक्ट बाय नाउ में क्लिक कर सकते हो, आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा। यस, पेमेंट का, इसमें आप यूपीआई, अपना debit card, credit card, net banking, जिससे पे करना है आप उससे पे कर सकते हो। Are you getting my point? तो ये पूरी की पूरी डिटेल हो गई कि आप किस तरीके से फौजी बैच में एनरोल हो सकते हो और Sainik School की तैयारी चालू कर सकते हो मेरे और shresth sir के साथ। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही था, फिर मिलूंगा आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।